अब मैं आपके सामने रख रहा हूं पश्चिमी उत्तर प्रदेश की एक और मुस्लिम बहुल सीट है, Karaina की सीट। ये सीट भी BJP जीतती हुई हमको दिखाई दे रही है और मुस्लिम वोट यहां बिल्कुल डिवाइड नहीं हो रहा। चौरासी परसेंट तक इंडिया गठबंधन के उम्मीदवार को जा, वोट जा सकता है, दो परसेंट केवल एनडीए को, तीन परसेंट बसपा को। अगली सीट देखिए आप, ये भी पश्चिम उत्तर प्रदेश की Bijnor की सीट है, इकतालीस परसेंट मुस्लिम वोट है यहां पर। यहां पर भी ये सर्वे हमें कह रहा है कि BJP इस सीट पर आगे है, एनडीए मतलब ये सीट आरएलडी के खाते में है। Bijnor की सीट पर भी एनडीए गठबंधन जीत हासिल कर सकता है, लेकिन मुसलमान का वोट उसको नहीं मिल रहा है। यहाँ भी सत्तर परसेंट इंडिया गठबंधन को जाएगा, कांग्रेस या सपा को, और तेरह परसेंट बहुजन समाज पार्टी को। Amroha देखिए साहब, कुंवर दानिश अली यहां से अभी फिलहाल सांसद हैं, बसपा में है फिलहाल, तो अब आगे देखिए क्या होता है, चर्चाएं कि कांग्रेस में जाएंगे। अड़तीस परसेंट मुस्लिम वाली सीट है ये, तिरासी परसेंट वोट यहां पर जो है वो BJP के खिलाफ जाता हुआ हमको दिखाई दे रहा है, बसपा को दस परसेंट वोट। बरेली पैंतीस परसेंट मुस्लिम वोट वाली सीट है। बरेली का हाल देखिए, बरेली में जो मुस्लिम वोट का समीकरण है सतहत्तर परसेंट एक तरफा, एनडीए को चार परसेंट। अभी बासित अली साहब आप बात कर रहे थे ना कि सवा माहौल बदल गया है मुसलमानों को लेकर के, चार परसेंट से ऊपर वोट नहीं दिखा मुझे किसी भी सीट पर जो BJP को या एनडीए के उम्मीदवार को मिलता हो।
देखिए, निश्चित रूप से जो मैं आपके आंकड़े देख रहा हूं, मैं आंकड़े के खुश हूं कि जो बसपा को ये चौदह परसेंट वोट मिल रहा है, जो अन्य को पाँच परसेंट वोट दिखा रहे हैं, ये वो वोट है जो किसी कीमत पर समाजवादी पार्टी को नहीं मिलने वाला है और निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के साथ आएगा।
हाँ अच्छा ठीक है। शमूम कासमी साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे, बोलिए सर।
मैं सौरभ जी ये कहना चाह रहा था, अभी जो बहुत अच्छी बहस निकल के आई, उत्तराखंड में यूसीसी आया और अभी आपने देखा होगा कि गज़वा हिंद की बात भी आई।
जी जी, ये गजवाए हिंद ने कहा जाता है ऐसा कुछ?
मैं आज पस, हाँ मैं आप ज़रा अभी तीस परसेंट तीस मिनट तीस सेकंड मुझे दे दीजिए। मैं ये कहना चाहता हूँ कि किस तरह से भ्रमित किया जाता है समाज को और ख़ास तौर से पसमानदा समाज क्यों पीछे रह गया। जैसे अभी बासित साहब ने हवाला दिया कि वो उन लोगों का इस्तेमाल करते हैं जो कमज़ोर लोग हैं, उन्हीं से वो उनके कंधों पर रख के बंदूक छोड़ते हैं। जैसे यूसीसी के बारे में लोगों में एक भ्रम पैदा किया गया और हमने उस भ्रम को पैदा नहीं होने दिया। आपके यहाँ वो रिपोर्ट चली जिसमें माननीय रजत जी ने भी हमारा हवाला दिया। तो मैं आपको कहना चाहता हूँ कि यूसीसी मुसलमानों के ख़िलाफ़ नहीं है, यूसीसी इस्लाम के ख़िलाफ़ नहीं है। यूसीसी उन कुप्रथाओं पर अंकुश लगाएगी जो मुस्लिम समाज के तथाकथित लोगों ने उन्हें राइज कर दिया था, और कमज़ोर समाज जो पसमानदा समाज है, जो बैकवर्ड मुसलमानों का समाज है, वही उससे प्रभावित हो रहा है। और हम क्योंकि जानते हैं, हम उस समाज से निकल करके आए हैं कि किस तरह से उन्हें प्रभावित किया जाता है। आज पसमानदा समाज के बच्चे जो मदरसों में पढ़ रहे हैं, इसीलिए हमने उन्हें एनसीईआरटी के पाठ्यक्रम से ला करके उन्हें आईएएस और आईपीएस बनाएंगे। हमारे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी ने जब हमें दिशा निर्देश दिए तो हम उसी पर काम कर रहे हैं। अब आपको देखिए, बहुविवाह इस्लाम का अनिवार्य हिस्सा नहीं है, तीन तलाक सबसे ज्यादा नापसंदीदा अल्लाह को, उस मालिक को अगर कोई है तो हलाल चीजों में वो तलाक थी। और ये तलाक तलाक कहकर के जो समाज नहीं जानता था, पसमानदा समाज जो अनपढ़ है वो नहीं जानता तलाक क्या चीज है, उसे उसे गुमराह किया गया, उनके घरों को कमजोर किया गया।
हम्म।
और उसके बाद आगे देखिए, जैसे गजवे की बात आती है, गजवा वो उस अरबी में उस जंग को कहते हैं जिसे मोहम्मद साहब लीड कर रहे हैं। मोहम्मद साहब दुनिया में नहीं है। और दूसरी बात यह है कि साढ़े तीन सौ साल के बाद वो विद्वान आते हैं जिनका हवाला दिया गया है, और साढ़े तीन सौ साल के बाद उनका सीधा संवाद मोहम्मद साहब से हुआ ही नहीं। तो ये समाज के अंदर एक ऐसा ऐसा ऐसी तखरीब पैदा करने के लिए जो लोग बात कर रहे हैं, ताकि
नहीं नहीं,
सौरभ भाई इस
देश के अंदर जो
अरे एक
पर मैं बोलूँ।
एकता का वातावरण बना है।
सेकंड में आ रहा हूँ। नहीं मुफ्ती साहब, मुफ्ती साहब, मेरा सवाल ये है, अभी आपने यूसीसी की बात कर दी, मैंने बताया उत्तराखंड में तो लागू हो गया आपके स्टेट में, ऐसा क्यों है कि कोई बीजेपी की सरकार अगर कहती है कि हम यूनिफॉर्म सिविल कोड लाएंगे तो तुरंत मुसलमानों में ये मैसेज चला जाता है कि ये तो हमारे खिलाफ है?
हाँ, मैं वही कहना चाह रहा हूं, क्योंकि लोग जो हैं, अब जैसे हमने वहां डट के मुकाबला किया अपने स्टेट के अंदर, वहां मुसलमानों का कोई विरोध नहीं हुआ है।
क्यों है ऐसा?
और क्यों नहीं हुआ? इसलिए कि हम मदरसों में जा जा करके, जो मदरसे हमारे आ, आ, मुसलमानों के शहरक कहलाती हैं, मस्जिदें कहलाती हैं, हमने जाके लोगों से पूछा कि ये बताओ कि तुम्हारे खिलाफ है ये तुम तीन तलाक क्यों देते हो?
हम्म,
और जो हलाला प्रथा प्रथा ही नहीं थी, सिर्फ ये था हत्ता तनकिया ज़ौजन गैरा कहकर के जहां इन्होंने उन मुस्लिम महिलाओं को अपमानित किया, उसका सिर्फ इतना कंसेप्ट था कि अगर कोई अपनी पत्नी कोई छोड़ दे या वो तलाक ले ले और किसी और से विवाह कर ले, फिर से वो अपने पुराने पति के साथ चाहे तो लौट सकती है। यहां बाजाबता जो स्टिंग ऑपरेशन मीडिया की तरफ से आए, उससे कैसी कैसी दुकानें खोल दी गई थी जो इस्लाम के विरुद्ध थी, मोहम्मद साहब के तरीके के विरुद्ध थी।
चलिए ठीक है, नहीं मैं चाहूंगा एक बार इस पर वो,
और मैं मैं लास्ट में कहना चाहता हूं, देखो सौरभ जी, आपको बताऊं कि आज ये सरकार बड़ी पारदर्शिता के साथ काम कर रही है। मुसलमानों में ये बताने की जरूरत है कि आज तक मोदी जी ने कोई भी ऐसा स्टेटमेंट नहीं दिया जो मुसलमानों के खिलाफ हो, और मुसलमान सारी योजनाओं में शामिल हैं। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, बगैर किसी भेदभाव के।
ठीक है, ठीक है,
और हम जब जाकर के पूछते, जैसे मैंने पहले हवाला दिया था कि आज भी आज भी मैं आपको बता दूं कि अभी हल्द्वानी से हमारी मुस्लिम खवातीन का मेरे पास अभी मैसेज पड़ा हुआ आपको दिखा भी दूंगा कि साहब आप आइए, आप आए हैं तो हम मुसलमानों से कहना चाहते हैं, कांग्रेस ने और अन्य पार्टी ने तुम्हारे अंदर जो डर पैदा किया है, आपको भारतीय जनता पार्टी सबको साथ लेके चल रही है, डरने की जरूरत नहीं।
आपने ऐसा, आपने आपने ऐसी तस्वीर पेश की कि एक सेकंड कि मुसलमान और बीजेपी के बीच अगर दूरी है तो उसकी जिम्मेदार तो दूसरी पार्टियां हैं।
और हम नहीं, हम खड़े हुए मुसलमानों के लिए। चौबीस सौरभ जी, सौरभ जी, हम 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 खड़े हुए हैं, हम मुसलमानों के काम के लिए खड़े हुए हैं।
भाई दूसरी पार्टियां तो अपने लिए वोट मांगेंगी, बीजेपी के लिए वोट थोड़ी मांगेंगी। एक सर एक सेकंड, मेरा जो मूल सवाल था, मेरा मूल सवाल था, मैं वजाहत कासमी साहब के पास जा रहा हूं।
अब आपको कोई नुकसान नहीं होने देंगे, सरकार आपके आपके कल्याण के लिए संकल्पबद्ध है।
एक सेकंड, वजाहत कासमी, सवाल मेरा ये था, इस बीजेपी की सरकार, मोदी सरकार कोई भी काम अगर करती है और खासकर अगर उसमें कहीं से भी कोई रिलीजियस एस्पेक्ट हो, चाहे वो तीन तलाक की बात हो या यूसीसी की बात हो, देश का मुसलमान क्यों मानने लगता है कि हमारे ऊपर अटैक करने के लिए लाया जा रहा है? ऐसा क्यों है?
देखिए सौरभ भाई, उसकी दो तीन बड़ी वजह है। जो देश के पुराने मुस्लिम संगठन हैं, जैसे All India Muslim Personal Law Board है, या जमीयत उलमा हिंद है या और भी पुराने संगठन हैं, उनके जो सरबराहान हैं वो पहले ही से इस बात की मीटिंग और तैयारी कर लेते हैं। जैसा यूसीसी के लिए बराबर वो मीटिंगें करते रहे और लोगों को बताते रहे कि यूसीसी आएगा तो आप यानी वोट के हक से महरूम हो जाओगे और आपको देश से निकाला दे दिया जाएगा, सीए आएगा तो आपको जेल में डाल दिया जाएगा। यानी इस तरह का माहौल हमारी जो अभी थोड़ी देर पहले बात हो रही थी कि जो हमारे मजहबी पेशवा हैं वो भी इसके कसूरवार हैं कि उन्होंने हमेशा सरकार के और मुसलमानों के दरमियान एक ऐसी दूरी पैदा कर दी जो मुसलमान सरकार से जिस तरह का लाभ होना चाहिए था इस तरह का नहीं हुआ। ये तो सरकार बहुत बड़े दिल की, मैं हमेशा कहता हूं कि मोदी जी ने वोट लिया नहीं लिया, दिया नहीं दिया, सब बातें एक तरफ रही, लेकिन कोई मौका नहीं रहा हर देशवासी तक योजना पहुंच जाए और उसमें मुसलमान भी है। और सौरभ भाई, मुझे कुछ बातों पर हमेशा ऑब्जेक्शन रहा। मैं ये कहता हूं कि मुसलमान भारतीय बनकर क्यों बात नहीं कर रहा है, मुसलमान हिंदुस्तानी बनकर क्यों बात नहीं कर रहा है? मुसलमान हमेशा कब तक ये कहता रहेगा मैं मुस्लिम हूं इसलिए मुझे नौकरी मिलनी चाहिए, मैं मुस्लिम हूं इसलिए मुझे निकाला गया है, मैं मुस्लिम हूं इसलिए मुझे पढ़ाए पढ़ने नहीं दिया। ये सब कब तक, हम सब भारतीय कब बनेंगे, हम सब हिंदुस्तानी कब बनेंगे, हम सब तरक्की के हिस्सेदार कब बनेंगे?
नहीं, क्यों है नहीं क्या मानते नहीं क्या सब लोग भारतीय मानते हैं अपने आप को?
अरे अरे भाई, बातें हमारी बातें मुख्तलिफ हैं,
हम सब भारतीय ही हैं।
एक सेकंड, बड़ी इंपॉर्टेंट बात हो रही है, क्यों सर?
हमारी बातें मुख्तलिफ हैं, हमारी बातें मुख्तलिफ है सौरभ भाई। अब मुझे ये देखिएगा कि मोदी सरकार ने जितना काम किया है, क्या उस पर मना किया है कि इस पर हिंदू चलेगा मुसलमान नहीं चलेगा? फिर क्यों ये मोदी की मुखालफत कर रहे हैं? मुल्क में जितने भी हालात हैं, जितनी भी तरक्की आ रही है, जितना भी पैसा आ रहा है, सब कुछ क्या उस पर पाबंदी है? ये जितनी योजनाएं आई, क्या उनके सामने लिखा गया कि इसका लाभ मुसलमानों को नहीं होगा? फिर क्यों मोदी की मुखालफत है? मोदी के साथ मुसलमान इंसाफ करे, इंसाफ जैसे योजनाओं का फायदा उठाया है, मैं कहता हूं ऐसे बढ़ चढ़ कर आज पसमानदा मुसलमान बोलने की स्थिति में है, वरना अशराफ के सामने नीचे बैठते थे।
मैं एक तस्वीर दिखाता हूं आपको आज, जरा मोदी जी की वो काशी विश्वनाथ वाली तस्वीर जरा चलाइए एक बार स्क्रीन पर। अच्छा याद आ गया ये, आज ही नरेंद्र मोदी की ये फोटो वायरल हुई है, ये विजुअल, ये देखिए। अब नरेंद्र मोदी का ये रूप देख करके काशी विश्वनाथ मंदिर में हाथ में त्रिशूल लगा करके, माथे पर त्रिपुंड लगा करके जब एक मुसलमान देखता है अपने प्रधानमंत्री को तो क्या सोचता है, आप ही बताइए।
साथ साथ वो मेट्रो वाली तस्वीर भी आप जरा मंगा लीजिए, साथ साथ वो सैयदना साहब के यहाँ मुंबई में गए थे वो भी मंगा लीजिए, साथ साथ आप दुबई गए थे, शेखों से गले मिल रहे थे, दुबई के बादशाह इधर आए थे गले मिल रहे थे, सलमान आए थे गले मिल रहे थे, पूरी दुनिया देखिए सौरभ भाई,
नहीं, नरेंद्र मोदी एक अप, अप, अपने आप को कट्टर हिंदुत्ववादी और देशभक्त मानते हैं, नेशनलिस्ट, नेशनलिस्ट और हिंदू बोलते हैं अपने आप को, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो इस रूप से कोई दिक्कत है क्या मुसलमानों को?
हमें हम देखिए, मैं सौरभ भाई यही तो मैं यही तो कह रहा हूं, हमें उनके पक्का कट्टर हिंदू होने से तकलीफ नहीं, हमें सुकून मिलना चाहिए। कहां हिंदुओं को बताया गया है कि वो मुसलमानों से नफरत करें? क्यों हमारे मन से ये बात नहीं निकल रही है कि कट्टर हिंदू हमारे खिलाफ है? ये पक्का मैं कहता हूं, जब तक हिंदू कट्टर नहीं होगा जब तक वो अपने पक्के रास्ते पर नहीं चलेगा, भाईचारा उसके अंदर पैदा नहीं होगा। कहाँ हिंदू धर्म ने, कहाँ सनातन धर्म ने जो है ये सिखाया है कि किसी से नफरत करो। कट्टर हिंदू होना भी इंसान के लिए जरूरी है। मुसलमान हो, हिंदू हो, सिख हो, सब अपने मजहब पर चले, हमें एक दूसरे के खिलाफ नफरत
देखिए।
एक बार इस बार एक, एक आ, समीर जी का एक कमेंट फिर मैं आगे आपको दिखा रहा हूं बिहार की सीट, बिहार की सीटों पे आ जाएगा समीर जी।
नहीं बांटनी है।
देखिए, मुझे लगता है सौरभ जी, अब हिंदुस्तान का जो मुसलमान है वो 2004 और 2014 तक जो मनमोहन सिंह का कार्यकाल रहा था उसमें मुसलमानों के लिए क्या हुआ और 2014 से लेकर 2024 तक प्रधानमंत्री मोदी ने मुसलमान समाज के लिए कितनी योजनाएं लाई, क्या काम किया, यह फर्क अब देखने लगा है और समझने लगा है। और मुझे लगा कि राष्ट्रीय सेवक संघ का अनुशासित संगठन एक मुस्लिम राष्ट्रीय मंच लगातार जमीनी स्तर पर जिस तरीके से लोगों को अवेयर कर रहा था, बता रहा था, उनका ओपिनियन चेंज कर रहा था कि भारतीय जनता पार्टी के आने के बाद, प्रधानमंत्री मोदी के आने के बाद उनके लिए जमीनी स्तर पर योजनाएं मिली है, उनको शौचालय मिले, प्रधानमंत्री आवास योजना के अंदर उनको मकान मिला, उज्ज्वला योजना के अंदर उनको सिलेंडर मिले, लोन मिला उनको, एजुकेशन में उनको फैसिलिटी मिली।
जी हाँ
तो अब ये मुस्लिम समाज समझ रहा है कि मस्जिद और मदरसे से जो उनके लिए फतवे जारी होते थे भारतीय जनता पार्टी का डर दिखाकर कि आप कांग्रेस को वोट नहीं दोगे तो भाजपा सत्ता में आ जाएगी, तो आप हिंदुस्तान में रह नहीं पाओगे।
जी सर, जी सर।
मुझे लग रहा है मुसलमान समझ रहा है कि 10 साल के अंदर अगर जमीनी स्तर पर उनके लिए किसी ने काम किया है, उनके विकास के लिए, उनके सामाजिक विकास के लिए किसी ने काम किया है, उनका जीवन स्तर बेहतर बनाने के लिए किसने, किसी ने काम किया है, तो 70 साल में जितना कांग्रेस नहीं कर पाई, 10 साल में प्रधानमंत्री मोदी ने मुस्लिम समाज के लिए काम किया है।
चलिए अच्छा सर ठीक है। अब देखिए यूपी की तो हमने बात की, यूपी की वो सीटें जो मुस्लिम बहुल भी है लेकिन जीत भारतीय जनता पार्टी रही है, वहां पर मुसलमान वोट एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट भाजपा भाजपा को मिलता है। डिवीजन किसी किसी सीट पर दिखाई दे रहा है सपा और बसपा के बीच, जहां जहां पर बसपा का मजबूत उम्मीदवार हो गया, बसपा का जहां पर बेस है वहां पर तो वोट थोड़ा बहुत डिवाइड होगा बीस पच्चीस परसेंट, इससे ज्यादा वोट कहीं पर भी किसी भी सीट पर हमें डिवाइड होता हुआ नहीं दिखा मुस्लिम वोट यूपी में।